हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Tatkal Education पे। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए रीजनिंग के टॉप 10 अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में चर्चा करेंगे, जो सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं जो बार बार एग्जाम में रिपीट करते हैं। आपके SSC GD प्रीवियस एग्जाम में कई बार सारे प्रश्न रिपीट कर चुके हैं। दोस्तों इनमें से किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए आप तैयारी करते हैं, ये वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। दोस्तों सारे प्रश्न का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, जो कि इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों पहला प्रश्न हम देखते हैं। दोस्तों पहला नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या को चुनिए। क्या चुनना है? संबंधित संख्या चुनना है। यानी इसमें आपको दिया है कि सी ई सी ई जिस प्रकार संबंधित है 70 से न, उसी प्रकार से डी ई किससे से संबंधित है, यानी वाट के जगह पर क्या होगा। देखिए इस तरह के प्रश्न में क्या करेंगे, सबसे आसान ट्रिक से हम बताएंगे। इसमें क्या दिया है, सी ई दिया है, कितना दिया है, सी, देखिए सी और ई दिया है, ठीक। सी ई कितना लिख रहा है, 70 लिख रहा है, यानी सी ई को किस तरह से 70 लिखा है, तो क्या करेंगे, सी के और ई को गुना कर लेते हैं। तो सी कितने पता है, 3 पर, ई कितने पता है, 5 पर। अगर इसको गुना कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, 15 हो गया। कितना हो गया, 15 हो गया। अब देखिए अब कितना हो गया, 15 हो गया। अब क्या करेंगे, 15 और 15 में फिर 4 से गुना करते हैं, कितने से, 4 से गुना करते हैं और प्लस 10 जोड़ देते हैं। 15 चौके कितना हो गया, 60 हो गया, और 60 है अब प्लस 10 जोड़ देंगे तो कितना हो गया, 70 आ गया। यानी किस तरह से हो गया, 70 आ गया। यानी ई सी ई को 70 इस प्रकार से लिखा है, उसी प्रकार से क्या लिखेंगे, डी ई को वाट के जगह पर लिखेंगे। देखिए डी आपको कितना दिया है, यहाँ पर डी कितना हो गया, डी, डी और गुना कर लेंगे ई, डी और गुना ई करेंगे, अब कितना हो जाएगा, डी कितने पता है, 4 पर, 4 गुने क्या करेंगे, ई 5 पता है। अब कितना हो जाएगा, 4 5 कितना हो गया, 20 हो गया, ठीक 20 हो गया। अब 20 को क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए 20 हो गया और 20 में क्या करेंगे, 4 से गुना कर लेते हैं और 4 से गुना और प्लस 10 जोड़ देते हैं, इसमें जब 10 जोड़ देंगे, अब देखिए कितना हो जाएगा, यहाँ से आपको 20 चौके 80, कितना हो गया, 80 हो गया। 80 और प्लस क्या करेंगे, 10 जोड़ लेंगे, कितना हो गया, 90 हो गया। कितना हो गया, 90 हो गया। तो आपको डी ई को कितना लिखेगा, 90 लिखेगा, यानी वाट के जगह पर कितना आ गया, 90। तो 90 देखेंगे किस ऑप्शन में, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं।
दोस्तों दूसरा नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि दिए गए विकल्पों में से उस संख्या का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। आपको देखेंगे कि प्रश्नवाचक चिन्ह कहाँ दिया है। देखिए आपको प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पर दिया है, यानी छः छः से चौवन जा रहा है, चौवन से आपको तीन सौ अठहत्तर जा रहा है और तीन सौ अठहत्तर से आपको अठारह सौ नब्बे है और अठारह सौ नब्बे से आपको वाट का जगह पर क्या आएगा। देखिए उससे पहले आपके देखेंगे कि छः को छः से आपको चौवन किस प्रकार से लिखा है। तो देखिए छः में और गुना कर कितना से करते हैं, नौ से, तो नौ छः कितना होता है, चौवन होता है। यानी इसका मतलब क्या है कि छः से छः में नौ से गुना कर लिया है। क्या किया है, छः में नौ से गुना किया है। यहाँ पर हम छः से क्या करेंगे, नौ में गुना कर लेंगे। जब चौवन आ गया, अब चौवन को क्या करेंगे, चौवन में कितना से हम गुना करेंगे कि तीन सौ आपको कितना आ जाएगा, अठहत्तर आ जाएगा, तीन सौ अठहत्तर आ जाएगा। अगर इसी देखिए चौवन में क्या करेंगे, आपको सात से गुना कर लेते हैं। जब चौवन में सात से गुना करेंगे तो तीन सौ अठहत्तर आ जाएगा। उसी प्रकार से अब तीन सौ अठहत्तर आ गया, तीन सौ अठहत्तर में कितना से गुना करेंगे, तीन सौ अठहत्तर में कितना से गुना करेंगे आपको कि कितना अठारह सौ नब्बे आ जाना चाहिए। देखिए तीन सौ अठहत्तर हो गया, ठीक, तीन सौ अठहत्तर में अगर पाँच ले गुना करते हैं, किसे, पाँच ले, तो आठ पाँच कितना हो गया, चालीस, आठ पाँच चालीस हो गया, और सात पाँच पैंतीस हो गया, पैंतीस और चार कितना हो गया, नौ हो गया, ठीक, नौ हो गया। अब उसके बाद में यहाँ देखिए कितना हो जाएगा, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह तीन अठारह, कितना हो गया अठारह, यानी अठारह सौ नब्बे हज़ार है। क्या करेंगे इसमें पाँच ले गुना कर लेंगे, पाँच ले गुना कर लिए। अब ये क्या करेंगे, तीन सौ अठहत्तर में जब पाँच ले गुना किए हैं तो अठारह सौ नब्बे आया। तब अठारह सौ नब्बे को क्या करेंगे, कितना से गुना करेंगे कि आपको वाट का जगह पाएगा। उसे पहले देखिए सात, नौ से कितना हो रहा है सात, सात ले कितना हो रहा है पाँच, पाँच ले कितना होगा तीन होगा, क्योंकि दो दो का आपका अंतर जा रहा है, कितना दो दो का अंतर जा रहा है। आप क्या करेंगे, अठारह सौ नब्बे में तीन से गुना करते हैं। जब अठारह सौ नब्बे में तीन से गुना करेंगे, देखिए अठारह सौ नब्बे हो गया और तीन से गुना कर लेंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पर, जब तीन से गुना करेंगे तो जीरो हो गया और नौ तीन सत्ताईस हो गया और आपको कितना आ जाएगा यहाँ पर छत्री अठारह हो जाएगा, ठीक, छत्री अठारह हो जाएगा, आपको अठारह तीन चौवन हो जाएगा, ठीक, अठारह तीन चौवन और दो जोड़ लेंगे क्योंकि आपका सत्ताईस में, तो कितना हो गया आपका छप्पन हो गया, ठीक, छप्पन सत्तर हो गया। वाट की जगह पर कितना आ जाएगा छप्पन और सत्तर, तो छप्पन सत्तर देखेंगे किस ऑप्शन में है, यानी option number option number option number आपका भी सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं।
दोस्तों तीसरा नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि जिस प्रकार माउस कंप्यूटर से संबंधित है उसी प्रकार फ्लैक्स किससे संबंधित है। देखिए यहाँ पर क्या दिया है, कंप्यूटर और माउस से संबंधित समझेंगे। क्या दिया है यहाँ पर, माउस दिया है, ठीक। माउस को किससे संबंधित है, कंप्यूटर से, यानी कंप्यूटर से संबंधित है। किससे, कंप्यूटर से। तो अब वही देखेंगे कि माउस को कंप्यूटर से किस प्रकार संबंधित है, उसी प्रकार से आपको क्या करेंगे, यानी फ्लैक्स, यहाँ पर आपको फ्लैक्स लिख देते हैं, ठीक। यानी फ्लैक्स को किस प्रकार से हम संबंधित को रखेंगे। देखिए जो माउस है, माउस जो कंप्यूटर के लिए क्या होता है, कंप्यूटर का अभिन्न अंग है। अभिन्न अंग क्या है, अभिन्न यानी अभिभिन्न है, मान लीजिए अभिभिन्न चाहे मान अभिन्न अंग है। उसी प्रकार से क्या करेंगे, फ्लैक्स, फ्लैक्स के आपको कैमरा में, कैमरा का क्या है, अभिन्न अंग है, यानी अभिन्न भिन्न है, यानी अभिन्न भिन्न है। यानी माउस को जो है ना कंप्यूटर चलाते हैं, उसी प्रकार से फ्लैक्स जलाकर हम फोटो को क्लिक करते हैं तो आपका कैमरा हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, कैमरा। तो कैमरा में आपको फ्लैक्स जलाते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों चार नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि यदि ए का जोड़, ए का अर्थ जोड़ है, बी का अर्थ गुना है, सी का अर्थ घटाना है और डी का अर्थ भाग है, तो यानी निम्न व्यंजन का मान कितना होगा। ये आपको नीचे व्यंजन चल रहा है, उसमें चिन्ह को बदलने के बाद में आपको मान कितना होगा। देखिए इस तरह के प्रश्न में क्या करेंगे, कितना दिया है आपको यहाँ पर ए, ए का मान कितना दिया है, ए का मान दिया है आपको जोड़, तो ए कहाँ पर है आपको देखिए यहाँ पर आपको ए को हम जोड़ लेंगे। फिर आपको बी का मान कितना दिया है, बी का गुना दिया है, बी कहाँ दिया है यहाँ पर, इसको हम क्या करेंगे गुना कर लेंगे, इसको हम गुना कर लेंगे। सी, सी का अर्थ घटाना है, सी कहाँ पर है यहाँ पर हम माइनस कर लेंगे। और दिया है कि डी, डी का अर्थ क्या है भाग देना है, तो डी को आपको यहाँ पर भाग दे देंगे। अब देखिए चिन्ह को जब बदल दिए तो अंक आपको लिख लेंगे। कितना दिया है यहाँ पर चार सौ तिरासी दिया है, कितने दिए चार सौ तिरासी, और यहाँ पर तेईस दिया है, और आपको यहाँ पर तिरानवे है, फिर आपको सोलह हो गया और चार हो गया। जब यहाँ से हम क्या करेंगे, पहले सबसे पहले क्या करेंगे इस तरह में इसमें भाग कर लेंगे, तेईस में और चार सौ तिरासी में भाग कर लेंगे, कितने मरत में इक्कीस मरत में कट जाएगा। फिर अब उसके बाद में क्या करेंगे, यहाँ से आपको गु, गुना कर लेते हैं, एक बार आपको लिख लेते हैं। देखिए कितना हो गया इक्कीस हो गया, इक्कीस और प्लस कितना हो गया तिरानवे, और तिरानवे में और क्या करेंगे, सोलह चौके कितना हो जाएगा, चौंसठ हो गया। कितना हो गया, चौंसठ हो गया, गुना कर लिए। फिर उसके बाद में क्या करेंगे, तिरानवे को और इक्कीस को जोड़ लेंगे, तो तिरानवे और इक्कीस को जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ चौदह। एक सौ चौदह में चौंसठ घटा लेंगे, क्या करेंगे, एक सौ चौंसठ यानी चौदह में चौंसठ घटा लेंगे तो कितना बचेगा, पचास बचेगा। कितना बचेगा, पचास बचेगा। तो पचास देखेंगे किस ऑप्शन में दिया है, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों पांच नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि उस वेन आरेख का चयन करें जो निम्नलिखित वर्गों के बीच के संबंध को सबसे अच्छे तरीके से दर्शाता है। यानी आपको नीचे क्या दिया है, चार वेन आरेख दिया है। आपको नागरिक शास्त्र और विषय और रसायन में आपको सबसे अच्छे तरीके से दर्शाना है। देखिए इसके लिए क्या होगा, ये आपको क्या दिया है, विषय। विषय में क्या होता है, विषय के अंदर आपको रसायन विज्ञान भी आता है और रसायन शास्त्र भी आता है। क्योंकि कोई बोलता है ना कि विषय आप कौन विषय लिए हैं, देखिए कोई बोलता है कि हम रसायन विज्ञान लिए हैं, कोई बोलता है कि हम रसायन शास्त्र लिए हैं। तो विषय के अंदर, ये विषय के अंदर आपका राज यानी रसायन शास्त्र और रसायन विज्ञान भी आता है। तो इस तरह का जो फिगर है ना, इस तरह का फिगर आपको देखेंगे किस ऑप्शन में दिख रहा है, तो इस तरह का वेन आरेख यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों छठा नंबर प्रश्न है, यानी छह नंबर प्रश्न भी दिया है, दर्पण को ए बी पर रखे जाने पर जैसा कि दर्शाया गया है दी गई आकृति की सही दर्पण छवि का चयन करें। क्या करना है, दर्पण पर आपको जो नीचे ए बी रखा हुआ है, ये दर्पण में ये चित्र जो है ना आपका छवि किस तरह में दिखेगा। देखिए इसमें किस तरह दिखेगा, यहाँ पर आपको क्या रखेंगे, यानी यहाँ से आपको इधर हो गया, ठीक। आपको यहाँ पर चारों कोना में आपका एक वृत्त दिया है तो हम वृत्त रख लेंगे। फिर उसके बाद में यहाँ पर कितना दिया, देखिए इसको इस प्रकार से लिखा है, ठीक, यानी इस तरह से लिखा है। फिर उसके बाद में यहाँ से इसको इस तरह से लिखा है और यहाँ पर आपको इस प्रकार से नीचे लिखा है, देखिए यहाँ से आपको नीचे लिखा है। फिर उसके बाद में यहाँ से इधर दिया है, ठीक, यहाँ पर हो गया। यानी अब देखेंगे कि दर्पण में किस तरह दिखेगा, तो देखिए दर्पण में आपको इस तरह से दिखेगा, दर्पण में आपको ये वाला फिगर इस तरह से दिखेगा। तो इस तरह का देखेंगे ना कि आपका फिगर किस ऑप्शन में दिख रहा है, नहीं देखिए इस तरह का फिगर आपको किसमें देखेंगे, ऑप्शन ए में दिख रहा है। किसमें, ऑप्शन ए में दिख रहा है, क्योंकि ऑप्शन बी में आपको नहीं होगा क्योंकि ये उल्टा दिया है। कौन दिया है, उल्टा दिया है। फिर उसके बाद में सी में देखेंगे, देखिए सी में आपको इधर से दिया है लेकिन इसको क्या किया कि नीचे कर दिया, इसको भी नीचे, यानी सी भी नहीं होगा। तो डी देखेंगे, देखिए डी भी आपको इधर दिया है, लेकिन हमको किधर दिया था, इधर दिया था, ठीक, यानी डी भी नहीं होगा। तो ऑप्शन ए आपका मिल रहा है, तो यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों सात नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि उस विकल्प का चयन कीजिए जिसका तीसरी संख्या से वही संबंध है जो दूसरी संख्या का पहली संख्या से और छठी संख्या का पांचवी संख्या से। देखिए इसका कहने का मतलब है कि आपको जो तेरह है, तेरह एक सौ छप्पन से संबंधित है, उसी प्रकार सत्रह दो सौ बहत्तर से संबंधित है, उसी तरह से आपको अठारह वाट के जगह पर किससे संबंधित होगा। तो सबसे पहले इसमें देखेंगे कि तेरह से एक सौ छप्पन किस प्रकार लिख रहा है। देखिए तेरह हो गया, यहाँ पर देखिए तेरह हो गया, अगर तेरह को एक सौ छप्पन लिखना है हमको, क्या लिखना है, एक सौ छप्पन किस प्रकार लिखा है, तो तेरह को स्क्वायर कर लेते हैं और माइनस तेरह कर लेते हैं। देखिए तेरह तेरह का कितना होता है, एक सौ उनहत्तर। जब एक सौ उनहत्तर में क्या करेंगे, तेरह घटा लेंगे, एक सौ उनहत्तर में तेरह घटा लेंगे तो कितना बचेगा आपको, एक सौ छप्पन बच गया। उसी प्रकार से यहाँ पर कितना दिया, सत्रह। जब हम सत्रह को क्या करेंगे, स्क्वायर कर लेंगे और माइनस सत्रह करेंगे, जब सत्रह का स्क्वायर करेंगे सत्रह करेंगे, ठीक। तो अब क्या करेंगे, इसमें सत्रह से हम गुना करते हैं, जब सत्रह सत्रह के गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो सौ नवासी हो जाएगा। कितना हो जाएगा, दो सौ नवासी आ जाएगा। और दो सौ नवासी में क्या करेंगे, सत्रह घटा लेंगे, जब सत्रह घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, दो सौ बहत्तर आ जाएगा। कितना आ गया, दो सौ बहत्तर आ गया। उसी प्रकार से यहाँ पर क्या रखेंगे, कितना दिया है, अठारह दिया है, तो क्या करेंगे, अठारह दिया है तो अठारह को आपको स्क्वायर कर लेंगे, ठीक। अठारह का स्क्वायर करके और माइनस क्या करेंगे, अठारह घटा लेंगे। जब अठारह अठारह को स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन सौ चौबीस आ जाएगा। तीन सौ चौबीस में जब अठारह घटा लेंगे तो कितना आ जाएगा, यानी तीन सौ छः आ जाएगा। कितना आ जाएगा, तीन सौ छः आ जाएगा। तो वाट के जगह पर कितना आ जाएगा आपको, तीन सौ छः आ जाएगा। तो तीन सौ छः देखेंगे किस ऑप्शन में दिया है, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों आठ नंबर प्रश्न, आठ नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि पांच व्यक्ति एक पंक्ति में उत्तर दिशा की ओर मुंह करके किए हुए खड़े हैं। देखिए उससे पहले क्या करेंगे, दिशा डायग्राम बनाएंगे। दिशा डायग्राम में क्या होता है, ये पूर्व होता है, ठीक, ये पश्चिम होता है, ये ऊपर आपको उत्तर होता है और नीचे दक्षिण होता है।
अब देखिए बोला है कि पांच व्यक्ति एक पंक्ति में उत्तर दिशा की ओर मुंह किए हुए खड़े हैं। किधर? उत्तर की तरफ। तो उत्तर आपको किधर है? ऊपर है। देखिए एक दो तीन चार पाँच, ठीक, उत्तर की तरफ मुंह करके खड़े हैं। फिर उसके बाद आगे बोला है कि जे जो जी है ना, जी जी जे के दूसरे स्थान पर यानी दाहिने तरफ दूसरे स्थान पर खड़ा है। इधर क्या रखेंगे? इधर आपको क्या रखेंगे? इधर आपको बाएं रख लेते हैं। किधर रखेंगे? दाएं रखेंगे। इधर आपको दाएं हो गया, ठीक। यहाँ पर आपको क्या हो गया, क्या बोला है कि जी जे के दाहिने तरफ खड़ा है। किधर? दाहिने पर दूसरे स्थान पर, तो दाहिने पर दूसरे स्थान, तो यहाँ पर आपको, यहाँ आपको दाएं रख लेते हैं, ठीक। यहाँ पर कितना दिया है? बायां हो जाएगा, ये बायां रख लेते हैं और इसको हम दाएं रख लेंगे, ठीक, दाएं रख लेंगे। अब बोला है कि जे जो है ना, जे जे दाएं जी के दूसरे स्थान पर है, तो जे आपको जी यहाँ पर हो जाएगा जे, और जे दूसरे स्थान पर हो गया, कौन से? दाहिने से, तो दाहिने से हो गया। फिर उसके बाद आगे बोला है जे यानी एच के के बगल में नहीं है, एच के के बगल में नहीं है, तो जो एच है ना वो के के बगल में नहीं है, इसको तो छोड़ देंगे, इसको हम नहीं लेंगे। फिर उसके बाद दूसरा देखिए आगे, आगे बोला है यदि एम दाहिने छोर से दूसरे स्थान पर है, दाहिने छोर से दूसरे स्थान पर कौन है? एम है। फिर उसके बाद आगे बोला है तो पंक्ति के बाएं छोर पर कौन खड़ा है? बाएं छोर पर, तो बाएं छोर पर देखिए बाएं कौन है? इधर है। बाएं पर आपका कौन है? जे है, तो जे हो गया, ठीक। बाएं पर कौन है? जे है, तो जे देखेंगे किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों नौ नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि दिए गए विकल्पों में से उस संख्या का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। तो सबसे पहले क्या देखेंगे, प्रश्नवाचक चिन्ह आपको कहाँ दिया है, यहाँ पर आपको प्रश्न चिन्ह कहाँ दिया है, यहाँ पर आपको प्रश्नवाचक चिन्ह दिया है। अब यही बताना है कि यहाँ इसके जगह पर क्या होगा। उससे पहले देखेंगे कि दो सौ इकतालीस ले क्या जा रहा है, दो सौ अंठावन, और दो सौ अंठावन से कितना जा रहा है, दो सौ अंठावन से दो सौ पचहत्तर, दो सौ पचहत्तर से दो सौ बानवे और दो सौ बानवे से यानी व्हाट की जगह पर क्या होगा। देखिए इस क्या दिया है, दो सौ बानवे से दो सौ अंठावन किस प्रकार का है, देखिए दो सौ आपको कितना दिया दो सौ इकतालीस, अगर दो सौ इकतालीस में सत्रह जोड़ देते हैं तो कितना हो गया, आठ हो गया, सात एक नहीं चार एक पाँच हो गया और दो हो गया, यानी क्या किया सत्रह जोड़ देते हैं, इसमें सत्रह जोड़ा है, कितना जोड़ा है सत्रह जोड़ा है, तो चार यानी दो सौ इकतालीस में सत्रह प्लस कर लेंगे तो आपको दो सौ अंठावन आ जाएगा। दो सौ अंठावन में भी आपको सत्रह प्लस कर लेंगे, जब सत्रह प्लस करेंगे तो दो सौ पचहत्तर आएगा, दो सौ पचहत्तर में जब सत्रह प्लस करेंगे तो दो सौ बानवे आ जाएगा, दो सौ बानवे में आपका सत्रह प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा तीन सौ नौ आ जाएगा, कितना आ जाएगा तीन सौ नौ आ जाएगा। तो व्हाट के जगह पर कितना आएगा तीन सौ नौ, तो तीन सौ नौ देखेंगे किस ऑप्शन में है, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों दस नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि दिए गए विकल्पों में से उस आकृति का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकते हैं। देखिए आपको प्रश्नवाचक चिन्ह कहाँ दिया है, यहाँ पर आपको प्रश्न यानी प्रश्न चिन्ह के स्थान पर, तो प्रश्न चिन्ह आपको यहाँ पर यानी व्हाट यहाँ पर दिया है, इसके जगह पर क्या होगा। देखिए उससे पहले आपको क्या देखेंगे, पहला में क्या हुआ, दूसरा में और तीसरा में और चौथा में क्या दिया है। तो देखिए यहाँ पर आपको किस तरह से दिख रहा है, ये जो आपका ये डमरू दिखा है ना, ये आपको डमरू दिखा है, ये डमरू में देखिए यहाँ पर क्या किया है, यहाँ पर आपको घेरा है, यानी इसमें क्या किया बिंदु है, बिंदु को घुमाकर कहाँ लाया, इस पर ला दिया, इस बिंदु पर, और इस बिंदु को घुमाकर ला के दिया आपको इस बिंदु पर, ठीक। अब इसी बिंदु को घुमाकर कहाँ लाएगा, इस बिंदु तक, यानी इस बिंदु तक। तो यहाँ से क्या करेंगे, देखिए यहाँ से आपको इधर बना लेंगे और इधर से आपको किधर हो जाएगा, यहाँ से इधर बन गया, ठीक, यहाँ रख लेंगे, फिर उसके बाद में इधर रखेंगे और यहाँ से क्या करेंगे आपको यहाँ रखेंगे और यहाँ रखेंगे। लेकिन इसको क्या कहें कि इसको हमको बड़ा करना है, इसको हमको घेर देना है। देखिए इस तरह का जो फिगर हो गया ना, इस तरह का फिगर यानी घड़ी की दिशा में घुमाया है, इधर से इधर ऐसे घड़ी की दिशा में गोल घुमाया है। तो इस तरह का फिगर आपको किस ऑप्शन में दिख रहा है, इस तरह का फिगर आपको किस ऑप्शन में, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक जय हिंद दोस्तों।